नमस्कार दोस्तों, Truck Talks के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। हर बार की तरह इस बार भी हम वापस आए हैं December 2021 के कमर्शियल व्हीकल्स के Sales report के बारे में, जिसमें हम Tata Motors, Eicher, Volvo, Ashok Leyland, Mahindra और मारुति सुजुकी के कमर्शियल व्हीकल्स के Sales report के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखना दोस्तों। सबसे पहले बात करते हैं Tata Motors की। इसके डोमेस्टिक कमर्शियल व्हीकल्स की बात करें तो एमएनएचसीवी यानी कि मीडियम हैवी कमर्शियल व्हीकल्स में 8106 व्हीकल्स का सेल्स हुआ है। आईएलसीवी यानी कि intermediate and light commercial vehicles में 5130 यूनिट्स का सेल हुआ है। पैसेंजर कैरियर जिसमें वैन्स और बस इत्यादि शामिल है, उसमें 1380 यूनिट्स सेल्स हुए हैं। एससीवी कार्गो और पिकअप के सेगमेंट में 16,392 यूनिट्स सेल हुए हैं। तो Tata Motors का डोमेस्टिक मार्केट में कमर्शियल व्हीकल्स का टोटल हो जाता है 31,008 यूनिट्स का। उसी के साथ साथ कमर्शियल व्हीकल एक्सपोर्ट की बात करें तो उसमें 3143 यूनिट्स एक्सपोर्ट भी हुए हैं। तो Tata Motors के कमर्शियल व्हीकल्स का डोमेस्टिक प्लस एक्सपोर्ट को मिला के टोटल हो जाता है 34,151 यूनिट्स का December 2021 में। Tata Motors के कार्स यानी कि पैसेंजर व्हीकल्स की बात करें तो इसमें आईसीई यानी कि डीजल पेट्रोल व्हीकल्स का टोटल हो जाता है 33,044 यूनिट्स का। उसी के साथ साथ ईवी यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल जिसमें टिगोर, नेक्सॉन इत्यादि शामिल है, उसका टोटल हो जाता है 2255 यूनिट्स का, जो काफी बेहतर लग रहा है मुझे। तो पैसेंजर व्हीकल्स का Tata Motors का टोटल है 35,299 यूनिट्स का December 2021 में। आइए चलते हैं हमारी दूसरी कंपनी की ओर, वो है वीईसीवी यानी कि Volvo Eicher commercial vehicles. Eicher के trucks एंड बसेस की बात करें तो इसके डोमेस्टिक मार्केट में इसका टोटल है 5192 यूनिट्स का, जिसमें एलएमडी यानी कि लाइट मीडियम ड्यूटी व्हीकल्स है 3541 यूनिट्स, एचडी यानी कि हेवी ड्यूटी Trucks है 1282 यूनिट्स, उसी के साथ साथ एलएमडी बसेस है 331 यूनिट्स और एचडी यानी कि हेवी ड्यूटी बसेस है 38 यूनिट्स की। तो इन सब का टोटल डोमेस्टिक मार्केट में Eicher trucks एंड बसेस का हो जाता है 5192 यूनिट्स का। उसी के साथ साथ Eicher trucks एंड बसेस ने 810 गाड़ियां एक्सपोर्ट भी की है। बात करें Volvo trucks एंड बसेस की तो December 2021 में 152 यूनिट्स का sales Volvo trucks and buses का हुआ है। तो दोस्तों वीईसीवी यानी कि Volvo Eicher कमर्शियल व्हीकल्स का December 2021 में टोटल हो जाता है 6154 यूनिट्स का। आइए चलते हैं हमारी तीसरी कंपनी की ओर, लेकिन तीसरी कंपनी की ओर जाने से पहले आइए जानते हैं एक ऐप के बारे में जो ट्रांसपोर्टर्स और ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्री के लिए एक काफी बेहतरीन ऐप है। आइए अब मैं आपको आपके ट्रांसपोर्ट बिजनेस को और बेहतरीन बनाने के लिए एक ऐप के बारे में बताऊंगा जिसका नाम है Vahak. दोस्तों Vahak एक कंप्लीटली फ्री लोड और लॉरी बुकिंग ऐप है। Vahak के मदद से आप 24/7 ऑल ओवर इंडिया में आपके ट्रक के लिए लोड ढूंढ सकते हैं, जिसका फायदा आपको रिटर्न ट्रिप्स में जरूर होगा। उसी के साथ साथ अगर आपके पास लोड है तो आप Trucks, ट्रेलर्स, कंटेनर्स इत्यादि भी बुक कर सकते हैं Vahak से जुड़े हजारों भरोसेमंद ट्रांसपोर्टर्स और ट्रक ओनर्स के साथ। साथ ही में आप देश भर के ट्रांसपोर्टर्स के साथ कनेक्ट भी कर सकते हैं। सबसे खास बात यह है कि इन सब चीज़ों के लिए Vahak app 0% कमीशन पर काम करता है और यह ऐप बिल्कुल फ्रीली अवेलेबल है।
तो आपको ना बार बार फोन घुमाने की जरूरत है, ना ही डायरी के पन्ने पलटने की। आपके पॉकेट में रखे स्मार्टफोन पर ही सारा काम हो सकता है। Vahak app को 10 लाख से ज़्यादा यूजर्स सक्सेसफुली इस्तेमाल कर रहे हैं। इस ऐप को फ्री डाउनलोड करने की लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन भाग में दी है। साथ ही में Vahak के यूट्यूब चैनल की लिंक भी दी है, जहां पर विजिट करके आप इसके बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज ही डाउनलोड कीजिए Vahak app और दीजिए आपके ट्रांसपोर्ट बिजनेस को एक नई पहचान। आइए चलते हैं तीसरी कंपनी की ओर, जिसका नाम है Ashok Leyland. M N H C V यानी कि मीडियम हैवी कमर्शियल व्हीकल, जिसमें trucks और बसेस शामिल है, उसमें Ashok Leyland का टोटल है 7619 यूनिट्स का। उसी के साथ साथ लाइट कमर्शियल व्हीकल्स में Ashok Leyland का टोटल है 4899 यूनिट्स का December 2021 में। आइए बढ़ते हैं हमारी अगली कंपनी की ओर, जिसका नाम है Mahindra. Mahindra के कमर्शियल व्हीकल सेगमेंट की बात करें तो एलसीवी दो टन के नीचे वाले सेगमेंट में Mahindra का टोटल है 2822 यूनिट्स का। एलसीवी दो टन से लेकर साढ़े तीन टन के बीच में Mahindra का टोटल है 12,532 यूनिट्स का। एलसीवी साढ़े तीन टन से लेकर एमएनएचसीवी यानी कि मीडियम हैवी कमर्शियल व्हीकल्स तक Mahindra का टोटल है 584 यूनिट्स का। उसी के साथ साथ थ्री व्हीलर्स और इलेक्ट्रिक थ्री व्हीलर्स के सेगमेंट में Mahindra ने 2480 व्हीकल्स का सेल्स किया है। बात करें Mahindra के पैसेंजर व्हीकल्स की, जिसमें यूटिलिटी व्हीकल्स, कार्स और वैन्स इत्यादि शामिल है, तो उसमें Mahindra ने 17,722 यूनिट्स सेल किए हैं। उसी के साथ साथ एक्सपोर्ट्स डिवीजन में Mahindra ने 3017 यूनिट्स एक्सपोर्ट भी किए हैं। तो Mahindra का December 2021 का commercial vehicles plus passenger vehicles plus exports को मिलाकर टोटल हो जाता है 39,157 यूनिट्स का। आइए बढ़ते हैं हमारी आखिरी कंपनी की ओर, जिसका नाम है मारुति सुजुकी। Maruti Suzuki की कमर्शियल व्हीकल जो है एलसीवी सुपर कैरी, जिसने December 2021 में 3015 यूनिट्स का सेल्स किया है। तो ये था December 2021 का कमर्शियल व्हीकल्स का Sales report. आपको कैसी लगी वीडियो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और अगर आप ट्रांसपोर्ट बिजनेस में हैं या फिर आप trucks ओन करते हैं तो आप Vahak app जरूर इस्तेमाल कीजिएगा, जिसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, और ऐसे ही हर महीने Sales report की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना और वीडियो का लाइक बटन भी दबा दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपको अगली बार, तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।